हलो टियर डॉक्टर फ्रेंड्स तो स्वसन तंत्र चैप्टर जे आपनों चाली रहे उचे तिमा आजे आगडवधी शू अल्मस आपड़े छल्ला टॉपिक पर छी है जे मां लास्ट वीडियो लेक्चेर मां जे हम स्वसन तंत्र संबंधी ठोड़ा डीजीजिस के रोगों आपड़े वर्णन करी रहाता जे मां बे जोई गया ची आपड़े ब्रोंकाइटिस नी वाद थे गई जे लांबागा ना दुम्रपान के स्वास नड़ियों मां लागतों बेक्टेरिया वड़े चेप छे अने अस्थमा जे एक एलर्जिक लक्षन तरीके आपड़े वायू कोस्ठों नी स्थितिस्था पक्ता गुमावाई जाई चे तमा नास पामे चे ने कारणे व्यक्ति नी च्वाचो स्वास नी क्रिया कोई ने कोई चक्कस हाथ सुधी सुधाई अहरो धाई इमा पन खास के वां मांगीस के मित्रों उच्छवास मां तकलिफ जाई चे अने ते क्रोनिक डिसीस चे मित्रों के जो इनी सार्वार ना करवा मां तो धिरे धिरे तेनी तीवरता वदती जाई चे तो जेना कारणे उच्छवास पची वायू कोस्ठ मा पन हवा भरायली रहे अने आ वायू कोस्ठ मा जो हवा भरायली रहे तो नवा स्वास आवती जे हवा छे ओक्सिजन युक्त हवा तेने वायू कोस मा जग्या मरती नाथी आम थवाने कारणे पूर्ती मात्रामा ओक्सिजन कोसो सुधी सपलाई करी सकता नाथी आपणा वायू कोस्ठो अने आ खामी ने दिर्ग कालीन ब्रोंकाइटिस तरीके पन वर्ण भी सकाई कारण के ब्रोंकाइटिस नी जो सार्वार में तमने आमना कीदू लांबा गाडा थी थाई ना होई तो ते एमपी सेमा मा रूपांतरी थाई जाई ते प्रकार नी खामी छे एमपी सेमा ए धिरे धिरे वत्तो जतो रोग छे जेमा वायू कोस्ठो नू अप्रती वर्ती विस्तरण अने स्थिति स्थापकता लगभग नास पामी जाई छे आने तेनों कायमी कोई इलाज छे नहीं छता एने थोड़ी सप्लिमेंटरी दवाव आपपाथी मेडिसेन आपपाथी कंट्रोल मा लई सकाई छे जे मा खास करीने एंटिबायोटिक्स आपपामा आवे छे अने स्वास वही नीनू विस्तरण प्रियर्ती दवा जेने केवाई छे ब्रोंको डाइलेटर जे तरीके बे नाम जो तमें लखवाई इसता होई तो साल्वियू टामोल अने टर्वियू टालीन अब ये विसेस दवाव उचे ब्रोंको डाइलेटर तरीके वापणी सकाई जे बेजिकली आपणी स्वास वही नीनू सुकर हे जे ना थी जहरे आखामी सर जाई चे एंफिसेमा नों आननी वाद करिये तो एमा पन जेमा या लखान धायो चे के उच्वास मा ते व्यक्ति तकलिफ अनू भवे चे फोर्सपूली उच्वास करिया पची पन गणीबदी हवानू कद वायू कोस्टों मा बरायलू रहे चे जेने आपणे कहिये चे रेसीडियूल वॉल्यूम तो ते जे रीते एमफिसेमा मा पन कही सकिये आर वी नू वॉल्यूम अतवा आर वी और शाधान रीते वधारे नोंदाई छे तो आती बार एमफिसेमा जो ये व्यवसाय प्रेरित फेवसाना रोगो तो एवा चोकस जे व्यक्ति ओ कोई चोकस व्यवसाय साते संक्रा एलावह ने ते व्यावसाई नी जे जग्या चे त्यां जे प्रकार नूं मैनुफेक्चरिंग के प्रडक्षन धतु ओई तेमा थी निकरता अलग-अलग प्रकार ना गैस धुमाडा के धुणना रचकनों ये व्यक्तिना जो स्वास मा जाये तो स्वासन तंत्र ने कोईने कोई हद स्वास जे चय सकेज जहां खास आपड़ी पासे बेरोगों ये वर्ण वाया चै 22 चैस सिलिकोसिस औने वीजू छे एस। अलंग-अलग ऐ चैस ये लोग-एनिकर व्यक्तिन स्वाघंति हैं अ upp कोई देखल् ils एक और लोग-एटिन तेनी जे स्थिती स्थापकता छे तेनी जे मुक्तरी ते संकोचन आने सिथिलन पंवाण वनी संता जो कि आ प्रकार ना बिजनेस साथ संक्राइला जे व्यक्तियों छे इंप्लोयर से खास एवा मास्क वगेरे पहरवानी सला अप्पाम आवाँचे परन्तु जो ए मास्क वगर अथवा आवा कोई चोकस प्रिकोजन लिधा वगर ता एनू काडिय करतो जाई तो एने आ प्रका स्वास नड़ियने स्वास वाणियने दीवाल ने स्थिति स्थापकता नास पामी जाए तेमा सोजो आवी जाए तो आवा जे रोगों चे मित्रों इने व्यावसाई साथे संक्राइला फेवसान रोग कही सक्ये अने छली जे तकलिफ छे ते डीकम्प्रेशन बीमारी आम इ स्थितिया होवाने कारणे ते वाईकोस ने डिवाल ओडंगी सकतो नथी औने रुधिर मा प्रवेसी सकतो नथी परन तु तेज समय जो तमने याद होई तो आप एव वनवी होतु कि जे मर्जी वाओ छे अथवा जे दर्या खेडू यक्ति हो छे जे खुबज उंडा पारने जे तकलिफ ते व्यक्तिने क्रियेट्थाई जे तेने केवाई छे डि कंप्रेसन सीकनेस तो खास खरी ने मर्जिवाओ माटे जवाद करी चे के उन्चा रख्त दबाणे स्वास लेओ पड़े ज्यारे ते वो अउंडा समुद्रमां गया होई जिना कांगे नाइट तरिया माहता त्यारे दबान कुबज वधारे आतू परन्तु पाचा जयरे बहार आवी जसे त्यारे दबान नौर्मल थाई जाए तो ते समय आजे रूधीर मां द्राविय थाई गयेलो अथवा प्रविश्ची गयेलो नाइट्रोजन जे छे ते परपोटा स्वरूपे मुक प्रवार पेटे इमीजेटली आने होस्पिटलाइस करोज पड़े तो आप रकाने जे खामी चे तने के भाई चे डी कंप्रेशन सिक्नेस तो आनिसादी मित्रों रोगों अल्मोस आपड़े कंप्लीट करे दिदा जे छेल्ली थियरी छे आपड़े जे नीट मांटे कड़ाज तम्हें आना कोई MC को कसे जोया हासे कोई क्वेशन बेंग मां तो सूच या बोहर नोबक्र इने बोहर नी असर तरीके पन वर्णव आई छे बेजिकली तम्हें अपड़ी NCAT मां वारे वारे आएक सब्द वांचता हातों के ओक्सीजन हीमोगलोबीन विखंडन अ आधारित नती मित्रों ते CO2 ना अंचिक दबाण अने pH इवा बे अधर फेक्टर अथवा परिबड़ो पर पन आधीन छे तो इनी एक प्रॉपर स्टेडी करीने बोहर नामना वईग्णा निके के के वी ते ओक्सीजन अने हीमोगलोबीन नो संयोजन बने छे अने खाया सं क्यां चला अफ़ान अ प्रसेजन इस स्वाभाविक चे जोडिया मैं चाहएमोगलोबीन अने हीमोगलोबीन अब प्रसंटेज एचबी ओटू आजे समीकाणों चे मित्रों एपन बोहर नी थियरी ना भाग स्फरूपेज अहीं वर्णवी रही हो छो तो परसंटेज एचबी ओटू अथवा ओक्सीजन हीमोगलोबीन जे संयोजन बने चेना परसंटेज कोना जेटला होई तो त्य सीधा ओक्सीजन ना आ CO2 एटले के कार्बन डायोकसाइड नो आंसिक दबाण पन होई छे औने एसीड इकता पन असर करे छे औने ये बनने एक्चुली तेने विरोधी परिबड़ोतरी के असर आपे छे अधीस होई छे तो हवे आ इक्वेशन ने आपने आरीते मोडिफाई करी सक्ये के परसंटे HbO2 is inversely proportional to pH तो जेम वाद करी के खाली O2 ना दबाण ने ध्यानमा रही राखी ने इना बया सकत जे परिबड़ो छे CO2 नी सांद्रता अथ्वा CO2 नो आंसिक दबाण अने pH ने पन ध्यानमा लेवी पड़े तो अलग-अलग प्रकाना डेटा लईने बहरे बहु डीटेल मा अभियास करियो जे तो आपने एक डेटा जाने गया के स्वसन क्रिया नू नियम है ये चेता किया नियमण स्वरूपे पन थाई याद होई तो आपने वी वात करिया थी के राशान एक नियमन बिजिकली क्यारे थाई छे तो ज्यारे खास करी ने PCO2 नो मुल्य अनि एपन क कहिए ओक्सीजन युक्त रुधिर मां जो PCO2 नी मात्रा 40 mmHg जिरली जड़वाई दे जे एक स्वस्थ हेल्दी कंडिशन स्वसन माटे नी प्रूव करे छे परन्तु समझो के जारे जारे PCO2 नी मात्रा 40 mmHg करता वधी जसे तो त्ये संजोग मां रासानेक नियमन गतिमान थ थाई ओतु रासानेक नियमन मां खास एविवाद थे यती के रुधिर वहे नी इमा पन खास गरिवा धम नी अंदर नी दिवाल में वा रासान ग्राई अनु आवेला छे आने अनु ओ तूरंध जारे PCO2 नी सांद्रता वधे छे तो उत्ते जित थाई छे आने तेव स्वस पर सन केंद्रों ने आगाड उत्ते जन करे आने उत्ते जन ठवा थी आपनी स्वासो स्वासनि क्रियाना दर्मा वधारों थाई छे परन्तु शररता थी आस थेयरी ने समझ वी होई तो जुओ तेमने पोथा ना जे ग्राफ छे पोथा नो जिया कर्व छे अत्वा वक्र छ परसंटेज एच्ब ओटू अन्हें एक्स पर में लिदू छे सी ओटू वलब जुओ के डाइडेक्ट आपड़े ओटू साथे तेनों संबंद बांदियों नाथी कांड के सभाविक चे यह डाल्टन नों नियम पन जो तमें लगाडवा जाओ तो ब्लड़नी अंदर सी कांड कि यह तो खास त्यारेवा प्रदूसित विस्तार मां जैसू त्यारेज आपड़ा रूधिर मां बढ़तो होई तो एक कंडिशन मां डाल्टन ना नियम प्रमाणे पी ओटू प्लस पी सी ओटू इस इकल टू बन मतलब जेटलों पी ओटू ओच हो तेटलों पी सी पना आपड़े बोली सक्ये तो जैरेक नॉर्मल कंडिशन पर वार्ट करिये जेरी ते तम्हें या सेंटर वाड़ी लाइन जीओ परसंटेज एच बी ओटू अने पी सी ओटू ना टमसमा जे ग्राफ तमारी सामे तम्हें जोई रिया आचो स्क्रीन पर मां वच्चे नी ड नॉर्मल चालिया करेचे के हवे समझो पी सी ओटूनू मुल्य वद्य छे तो पी सी ओटूनू मुल्य जो 40 एमे मेजजी करता आपड़े खास बस 40 एमेमेजी नू मुल्य पकडिलो कानकि आइडियल वॉल्यूम छे तेना थी मुल्यमा वधारो थाय औने घटाडो थाय त्य तो जेना बेश पर आपने MCQ पुछाई सके तमने क्वेशन में कोई चॉपकस मुल्य आपी दे के CO2 नू मुल्य अन्सिक दबान नू मुल्य जो आटलू होई तो नीचे पाई कि कही गटना जवाँ मरसे दाबू स्थड़ांतर के जमनू स्थड़ांतर तो क्यारे थासे डाब पी ओटू गटे अन्सिक परसेंटेज एच बी ओटू माँ पन घटाड़ो थाई अन्सिक खारने जे नॉर्मल डॉटेड लाइन हाती ते नीचे नी बाजू गती मान थाई जै नीचे नी बाजू सिफ्ट थाई चे हम नीचे एटले अपरे डाउन सिफ्ट एवावर्ड आ आजू कवचो यहां ओटू ना मुल्याने अपरे ध्यानमा लेता ना थी विगोज पी सी ओटू ना मुल्याने आधिन अपरे परसेंटेज एच बी ओटू नू निर्मान डेवलप करी सक्केसों डिराइव करी सक्केसों तो पी सी ओटू जारे 40 mmHG करता वदी जाई त्यार साथी उपनी टॉप डॉटेड ग्रीन लाइन मां पी सी ओटू इस देन 40 mmHg तो जारे सी ओटू नू आंसिक दवान रूदिर मां 40 mmHg करता ओचू जाए तो साबाविक चे पी ओटू वधवानों चने पी ओटू वध से तो आपड़े या बाजू वाइक्स पर परसंटेज HbO2 नू मुल्य पन तमने उन्चू मर से तो यहने किदू छे बोहरे लेप्ट से तो यह बस आज बे वर्स समझो अने बे वर्स अत्वा बे थियरी सेना बेस पर आपड़े वर्णव यह चे ते समझो तो PCO2 नू मुल्य सपोस नू काले उटी ना कई देओ के 50 mmHg छे तो क ग्राफ चे ते नीचे नी बाजू जसे जेने आपड़े कहिए चे राइट सिफ्ट अत्वा जमनू स्थड़ांतर अने जो PCO2 नू मुल्य 40 mmHg करता ओछू जसे तो आज जे ग्राफ चे आजे वक्रा चे ते उपर नी बाजू सिफ्ट थसे जेने आपड़े के वनू छे ल बोहर नामना विग्णा निये आने आती तेने बोहर नी असर पन कहवाई चे तो जेम वाद करी के साधरन पुक्त व्यक्ति माँ ओटू विहिन रुधिर माँ PCO2 नू मुल्य सरेरास 40 mmHg जड़वाई रेवुझे जे आपड़े NCRT नो पन डेटा चे जने आपड़े आगर स्वसन नी क्रिया उत्ते जाई छे समझाई तो आतुमित्रो बोहर नो वक्रव I hope के तमने समझ पड़ी गया से में खाली बेज फंडामेंटल यहां ध्यानमा लेवाना छे एक तो एक्वेशन ध्यानमा राखो औने क्यारे थाई चे लेफ्ट अने क्यारे थाई चे राइट सिफ्ट अब अने सिफ्ट थावा माटे सी ओटू नो मुल्य केटलू हो जोई है तो बस 40 mmHg करता वधारे जाई तो यह राइट सिफ्ट थासे औने 40 mmHg करता ओचू थासे तो यह लेफ्ट सिफ्ट थासे डाबू स्थणांतर आसी वाई पी ओटू प्लस पी सी ओड़ी इस मित्रा चैप्टर आप्रों अल्मोस्ट कंप्लीट थाई गयू एनसी अर्टी बेज अने आसी वाई नीटनी एक्स्रा जे थियरी करवानी तिये पने आपने बहुत सारी त्या चैप्टर मां स्टेडी करी गया छता तमने कोई डाउट होए तो मने कॉनिट करी सक्वाइश होई मित्रा आपने एक नवु चैप्टर सरी करी सु यूमन फीजोलोजी नू जे छे मनुष्यमा परीवन डेजर अने परीवन गुडबाई